नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel clear exam पर। आप सभी जानते हैं कि UP TGT, PGT इन सभी के एग्जाम की डेट आ चुकी है और हमें प्रैक्टिस सेट करने की आवश्यकता है। हमारे पास टाइम कम है तो इसलिए हमें साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को करना होगा प्रैक्टिस के रूप में। तो हम यह टेस्ट सीरीज लेकर आए हैं जिसमें हम BIOLOGY के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जिनकी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना है। इससे पहले हम कुछ प्रश्नों को डिस्कस कर चुके हैं, उससे आगे के प्रश्नों को हम आज लेकर आए हैं। पहला प्रश्न है, बरगद का वृक्ष है। बरगद का वृक्ष इनमें से किस समूह का वृक्ष है? आवृतबीजी, अनावृतबीजी, टेरिडोफाइटा, फियोफाइट। तो बरगद का वृक्ष कैसा है? आवृतबीजी पौधा है बरगद का वृक्ष। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि बरगद के वृक्ष में जो बीज होते हैं वो ढके हुए रहते हैं, इसलिए वह आवृतबीजी पौधा है। अगला प्रश्न है, लीवर वर्ट होता है। लीवर वर्ट होता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। लीवर वर्ट क्या होता है? एक स्थलीय पौधा होता है जो जड़, तना और पत्ती से विभेदित नहीं रहता। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सबसे बड़े पुष्प होते हैं, सभी को पता होगा सबसे बड़े पुष्प होते हैं किसके? रेफ्लेशिया के। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पहले भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है और अब भी पूछे जाने की संभावना है। तो सबसे बड़े पुष्प होते हैं रेफ्लेशिया के। चाय के लाल कीट का कारण है। अगला प्रश्न है, चाय के लाल कीट का कारण है। क्या कारण है चाय के लाल कीट का? हरी शैवाल। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इस वीडियो में दिए गए सभी प्रश्न आने वाले एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है, सभी इंपॉर्टेंट है, इसलिए अंत तक बने रहें। सल्फर वर्षा का कारण है, सभी को पता होगा सल्फर वर्षा का क्या कारण है। सल्फर कणों का सल्फर इस्तेमाल करने वाली फैक्ट्रियों से निकलकर भारी तादाद में वायुमंडल में इकट्ठा होना। फैक्ट्रियों से निकलकर सल्फर बहुत अधिक मात्रा में वायुमंडल में इकट्ठा हो रहा है, उसकी वजह से क्या होती है? सल्फर वर्षा होती है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दीमक द्वारा खाई गई लकड़ी का सेलुलोज पचाया जाता है। जो लकड़ी दीमक द्वारा खाई जाती है उसका सेलुलोज पचाया जाता है किसके द्वारा? प्रोटोजोआ के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्रोटोजोआ के द्वारा दीमक द्वारा खाई गई लकड़ी का सेलुलोज पचाया जाता है। अगला प्रश्न है, अमीबिएसिस अमीबिक डिसेंट्री उत्पन्न होती है। अमीबिएसिस अमीबिक डिसेंट्री उत्पन्न होती है, किसमें उत्पन्न होती है? Option number C Entamoeba histolytica में। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एम एमीबिक डिसेंट्री उत्पन्न होती है एंटामीबा हिस्टोलिका से। अगला प्रश्न है, मछली के लिए भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत है। मछली के लिए भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? डायटम। डायटम मछली के लिए भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत है। इस वीडियो के सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमें सभी याद करने हैं। मछली के लिए भोजन का महत्वपूर्ण स्रोत डायटम है। डायटम मिट्टी का प्रयोग बॉयलर्स व वाष्प पाइप को इंसुलेट करने के लिए करते हैं। डायटम मिट्टी का प्रयोग किस लिए किया जाता है? बॉयलर्स व वाष्प पाइप्स को इंसुलेट करने के लिए किया जाता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा? डी। क्योंकि क्यों किया जाता है? यह उष्मा का अच्छा सुचालक होता है। यह उष्मा का सुचालक है। डायटम मिट्टी का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि यह अच्छा उष्मा का सुचालक है। अगला प्रश्न है, मलेरिया परजीवी मनुष्य के रक्त में जिस अवस्था में पहुंचता है वह है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मलेरिया परजीवी मनुष्य के रक्त में किस अवस्था में पहुंचता है? स्पोरोजाइट। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हमें याद रखना है, मलेरिया परजीवी मनुष्य के रक्त में स्पोरोजाइट की अवस्था में पहुंचता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, लाल सागर में लाल ज्वर का कारण है। हम पहले भी पढ़ चुके हैं, लाल सागर में लाल ज्वर का क्या कारण है? नील हरित शैवाल, cyanobacteria. Option number A correct होगा। अगला प्रश्न है, जूओजेंथेली साहचर्य है डाइनोफ्लैडिलेट का। जूओजेंथेली किसका साहचर्य है? ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर हमारा अकशेरुक जंतुओं से, बी। तो जूओजेंथेली साहचर्य है अकशेरुक जंतुओं से। वह परजीवी जो अफ्रीकन निद्रा रोग या गैम्बियस गैम्बियंस ज्वर उत्पन्न करता है, वह परजीवी जो अफ्रीकन निद्रा रोग या गैम्बियंस ज्वर उत्पन्न करता है कौन सा होता है? ट्रिपैनोसोमा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पहले भी एग्जाम में निद्रा रोग के नाम से पूछा गया है। तो अफ्रीकन निद्रा रोग है, गैम्बियंस ज्वर भी उत्पन्न करता है ट्रिपैनोसोमा। अगला प्रश्न है, कालाजार रोग का कारण है। कालाजार रोग का क्या कारण है? ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा? डी, लेशा लेशमानिया डोनोवानी, जो सेंड मक्खी द्वारा प्रसारित होता है। किसके द्वारा प्रसारित होता है? सेंड मक्खी द्वारा कालाजार रोग प्रसारित होता है, लेशमानिया डोनोवानी इसका कारण है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मलेरिया में वैक्सीनेशन टीका लगाना असंभव है क्योंकि मलेरिया में हम टीका नहीं लगा सकते। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि प्लाज्मोडियम प्रतिरक्षक तथा प्रतिजीव विष नहीं बन, बनाता। क्योंकि प्लाज्मोडियम प्रतिरक्षक तथा प्रतिजीव विष नहीं बनाता। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, एक कवक जो मानव में रोग उत्पन्न करता है, वह कवक कौन सा है जो मानव में रोग उत्पन्न करता है? तो कौन सा है?
ऑप्शन नंबर हमारा एस्परजिलस। एस्परजिलस वह कवक है जो मानव में रोग उत्पन्न करता है। इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, लिटमस प्राप्त होता है। सभी को पता होगा लिटमस किससे प्राप्त होता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लाइकेन से। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। लाइकेन सहजीवी हैं जिनमें पाए जाते हैं। लाइकेन हमने पढ़ा था कि किसके सहजीवी हैं, लाइकेन में क्या क्या पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा हमारा? सी, शैवाल और कवक। शैवाल और कवक के सहजीवी कौन है? लाइकेन। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लाइकेन से प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है। पेनिसिलिन को खोजने वाले हैं, पेनिसिलिन की खोज किसने की है? ऑप्शन नंबर हमारा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। सी करेक्ट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पेनिसिलिन एंटीबायोटिक प्राप्त करते हैं। पेनिसिलिन एंटीबायोटिक किससे प्राप्त करते हैं? ऑप्शन नंबर ए, फफूंदी से। अगला प्रश्न है, साइट्रिक अम्ल के उत्पादन का औद्योगिक स्रोत होता है। साइट्रिक अम्ल के उत्पादन का साइट्रिक अम्ल किससे उत्पादित होता है? तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट होगा, एस्परजिलस से। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एस्परजिलस से साइट्रिक अम्ल उत्पादित होता है। अगला प्रश्न है, आलू की विलंबित अंगमारी रोग का कारण है। आलू की विलंबित आलू का रोग है अंगमारी रोग किसके कारण होता है? Option number B, phyto Phytophthora infestans. Phytophthora infestans के कारण आलू की विलंबित अंगमारी रोग होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा कवक खाने के लिए उपयुक्त होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, खाने के लिए कौन सा कवक उपयुक्त होता है? ऑप्शन नंबर हमारा Morchella esculenta. Morchella esculenta option number C correct होगा, खाने के लिए उपयुक्त कवक है। किस जीव जाति की आबादी में उत्परिवर्तन जीन के फैलने की संभावना तब होती है जब किस जीव जाति की आबादी में उत्परिवर्तन जीन कब फैलने की संभावना होती है? कब होती है? जब इसका प्राकृतिक चयन हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा, तब उसके जीन के फैलने की संभावना होती है। निम्नलिखित में से किसको वायु प्रदूषण का सूचक माना जाता है? सभी को पता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पहले भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। लाइकेन। ईस्ट का, ईस्ट किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? ईस्ट किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो किसका है? ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा करेक्ट होगा? बी, राइबोफ्लेविन का। राइबोफ्लेविन का ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एम्फीबिया का अर्थ होता है, एम्फीबिया सभी को पता होगा, वे जंतु जो जल और थल दोनों पर रहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, निम्न तापक्रम पर किस जंतु की प्रसुप्ति को कहते हैं?
निम्न तापक्रम पर, कम तापक्रम पर किसी जंतु की प्रसुप्ति को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर हमारा हाइबरनेशन, हाइबरनेशन कहते हैं। सी करेक्ट होगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किसी जंतु की प्रसुप्ति को हम क्या कहते हैं? हाइबरनेशन कहते हैं। भारत में सबसे बड़ी मछली कौन सी है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है, भारत में सबसे बड़ी मछली कौन सी है? शार्क मछली। अगला प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है हमारी इस वीडियो का, केवल नर मेंढक ही टरटराते हैं क्योंकि? केवल नर मेंढक ही टरटराते हैं, ऐसा क्यों होता है? जिस प्रकार केवल मादा मच्छर ही काटते हैं उसी प्रकार केवल नर मेंढक ही आवाज करते हैं, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नर अपनी ध्वनि को सुविकसित वाक कोशों की सहायता से आवर्धित कर सकते हैं, जबकि मादा ऐसा नहीं कर सकती। तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट होगा। तो नर क्या कर सकते हैं? अपनी ध्वनि को आवर्धित कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के प्रश्न यहीं तक थे और आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।